So hello everyone guys, Mahadev, Radhe Radhe. कैसे हो आप सभी लोग गाइस? आई होप आप सभी लोग अच्छे अगर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। सो गाइस, आज मैं जो zodiac साइन लेके आई हूँ वो है Capricorn राशि। ओके, मीन्स अगर आपके सन मून राइजिंग और नॉर्थ नोड में makar rashi आती है तो देख लेते हैं गाइस आपका आने वाला समय कैसा रहेगा कि आपके near future में क्या है आपके लिए। Okay, blessings, love, marriage, career, money, so सभी चीज़ें इस, इस रीडिंग में आ जाएंगी। ओके, और अगर आप न्यू हो चैनल पे तो रीडिंग को स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो। ओके, बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर दो। पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो। Okay Capricorns, so Capricorns also अगर आप इंस्टाग्राम पे नहीं हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में भी पर्सनल रीडिंग या क्रिस्टल बाय करने के लिए डीएम मैसेज कर सकते हो। ओके, सो स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले टैरोट के थ्रू। ओके सो गाइज, जिनके भी Capricorn मीन्स makar rashi आती है उनके सन मून राइजिंग और नॉर्थ नोड में तो कैसा रहने वाला है गाइज आपके लिए आ, ये जो near future है, ओके, आने वाला समय है, आने वाला टाइम आपके लिए कैसा रहने वाला है। आई थिंक मैंने तीन साइंस गाइज अपलोड कर दिए हैं, Virgo, Scorpio and I think one more sign. So आप उसको चेकआउट कर लीजिएगा। Aries आई थिंक है ना, Aries, Virgo और स्कॉर्पियो मैंने डाल दिए हैं। अगर उनमें से कोई भी साइन आपके सन मून राइजिंग और नॉर्थ नोड में आता है तो आप उसको भी देखिएगा ज़रूर। ओके, सो यहाँ पे Capricorns makar rashi का आने वाला समय, आपका near future कैसा रहेगा। ओके, सो यहाँ पे सबसे पहला ही कार्ड एस ऑफ पेंटिकल्स का आ चुका है guys. Second card is the page of swords card. Okay, third one is seven of swords card. Okay ji, and the last card is the judgement card. Bottom of deck is guys king of swords card, middle energy six of cups है यहाँ पे। Okay okay so guys Capricorn जिनके भी सन मून राइजिंग और नॉर्थ नोड में आता है तो क्या एनर्जीज आने वाली हैं आपकी लाइफ में, क्या आप लोग अट्रैक्ट कर रहे हो near future में। सबसे पहली चीज़ तो गाइस यहाँ पे जो भी लोग सोलमेट रिलेशनशिप में हैं उनको यहाँ पे आगे पड़ाव मिलता हुआ दिख रहा है। आप आगे बढ़ रहे हो अपने रिलेशनशिप में, लाइक आप जो भी कर रहे थे अभी इस टाइम आप उससे कुछ आगे बढ़ रहे हो। फॉर एग्जाम्पल आप किसी रिलेशनशिप में हो, आपको कमिटमेंट चाहिए था, आपको कमिटमेंट मिल रही है, मतलब आपको जजमेंट यहाँ पे मिल रही है, आप आगे बढ़ रहे हो, एक सीढ़ी आगे बढ़ रहे हो, ठीक है यहाँ पे। और जो भी कन्फ्यूजन्स थी, जो भी धोखा वगैरह आपके साथ रिलेशनशिप में पास्ट में हुए हैं, वो यहाँ पे सब सॉर्ट आउट होते हुए दिख रहे हैं। अब आपकी लाइफ में न्यू बिगनिंग्स आते हुए दिख रहे हैं। ओके, सो Capricorn साइंस जिनके भी सन मून राइजिंग और नॉर्थ नोड में आता है, उनके लिए makar rashi यहाँ पे ग्रोथ भी आ रही है, ग्रो कर रहे हो आप, आपको फाइनेंशियल गेन्स होते हुए दिख रहे हैं। पहले आपकी सैलरी दस हज़ार थी, अब सीधी सीधी पचास हज़ार चलेगी, मतलब पाँच दस गुना आपका इंक्रीज इंक्रीमेंट दिख रहा है ओके जॉब में, सैलरी में ओके। आपकी इनकम में जो आप अर्न कर रहे हो उसमें बहुत इंक्रीमेंट दिख रहा है, पाँच से दस गुना ज़्यादा। और Capricorns यहाँ पे आपके लिए जजमेंट मिल रही है, ये इसीलिए हो रहा है सब कुछ because आप लोग जजमेंट के काबिल हो ओके, और आपको वो जजमेंट मिलने वाले क्योंकि आप हार्ड वर्किंग पर्सनैलिटी हो, आपने बहुत कुछ लर्न किया है गाइस, मुझे ऐसा भी दिख रहा है। मुझे ये दिख रहा है कि आपने इतना हार्ड वर्क किया है, पहले तो आप पेज के एनर्जीज यहाँ दिख रहे हैं, आपकी तरफ बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ आई और आपने उन अपॉर्चुनिटीज़ को ग्रैब करना सीखा, ठीक है। आपके पास ये दस अपॉर्चुनिटीज़ पड़ी हैं, आपने दस को ग्रैब किया और दस के ऊपर काम करना स्टार्ट कर दिया, उसमें से चार पांच काम आप कंप्लीट कर चुके हो और चार पांच बाकी। तो यूनिवर्स ने इतना हार्डवर्क देखते हुए आपको सीधा सीधा किंग के एनर्जीज में लेके जाना चाहा because आप बहुत हार्ड वर्किंग हो, उनको पता है आप ये किंग की रिस्पॉन्सिबिलिटी संभाल सकते हो, आप इतने हार्ड वर्किंग हो तो ऑफ कोर्स आपको जो चाहिए वो आपको मिलेगा और यस आप उसको पाने के काबिल भी हो, ओके। और यस वो आपको मिलता हुआ भी दिख रहा है यहाँ पे। यहाँ पे गाइस जिनका भी बर्थडे है Capricorns आने वाले समय में, तो आपको यहाँ पे मतलब near future में कोई गिफ्ट, सरप्राइज गिफ्ट्स मिल सकते हैं, सरप्राइजेस आपको देखने को मिल सकते हैं। आपके पार्टनर आपको कोई ना कोई गिफ्ट देते हुए दिख रहे हैं near future में, ओके, या दे चुके हैं तो वो अलग बात है, बट हाँ near future में आपके लिए गिफ्ट्स दिख रहे हैं मुझे। और यहाँ पे कोई मैच्योर पर्सन ही आपकी लाइफ में आ रहे हैं। अगर आप चाहते हो ना आपकी ज़िंदगी में कोई पर्सन आ जाए, थोड़े कोल्ड पर्सन है बट हाँ बहुत लविंग, आपके लिए बहुत लविंग केयरिंग है, बट उनका फेस ऐसा दिखेगा कि यस वो बहुत कोल्ड पर्सन है। आ, मतलब होता है ना गुस्से वाले मुझे दिख रहे हैं थोड़े से, ठीक है, उनको सभी को लगे गुस्से वाले, बट वो अंदर से बहुत सॉफ्ट हार्टेड पर्सन है, ठीक है। लेकिन होता है ना कई लोग हालात ऐसे लाइफ में आते हैं कि वो हर्ट करते हैं इंसान को, है ना, हालात ऐसे आते हैं कि वो इंसान को हर्ट करते जाते हैं, हर्ट करते जाते हैं, और then after that वो इंसान जो हर्ट सह रहा था वो बिल्कुल स्ट्रांग हो जाता है, कोल्ड उसके इमोशंस हो जाते हैं, मतलब बिल्कुल वो इमोशन शो करना पसंद नहीं करते और हर एक चीज़ में वो चिड़चिड़ाता है, ठीक है, गुस्सा दिखाता है। तो येस I think आप ये बन चुके हो, बट इट्स ओके। आपके पार्टनर यहाँ पे बहुत लविंग केयरिंग है, वो आपको संभालने वाले हैं, ठीक है, आपको कोई ना कोई गिफ्ट शेयर करने वाले हैं। तो ऐसी कुछ एनर्जीज मुझे यहाँ पे दिख रही हैं आपके लिए। saggitarius साइन इंपॉर्टेंट हो सकता है।
Also Gemini, Libra, Aquarius sign भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। अगर आप किसी सिचुएशन में गाइस कंफ्यूज भी थे Capricorns, ओके, यहाँ पे वो कंफ्यूजन भी आपकी ख़त्म हो रही है, आप उस कंफ्यूजन से निकलते हुए दिख रहे हैं। जो भी स्टूडेंट्स या है ना, मतलब जो भी स्टूडेंट्स हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं या फिर उनके एग्ज़ाम्स चल रहे हैं, यहाँ पे आपको कहा जा रहा है किसी के ऊपर आस रख कर मत चलना कि वो, वो कोई आपको नकल करवा देगा या कोई, मतलब ऐसा लग रहा है कि ऐसा आपके माइंड में आ रहा है, बट आपको कहा जा रहा है अपने ऊपर चलो, अपने पैरों पे चलो, नहीं तो धोखा मिल सकता है, ठीक है। कुछ लोग यहाँ पे बहुत ज़्यादा पैसे के पीछे पागल हो रखे हैं Capricorn, तो आपको कहा जा रहा है आप थोड़ा बच के रहिएगा। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो धोखाधड़ी करने वाले होते हैं ना, आपको बातों में फंसा के बहुत कुछ आपसे ले लेना बट आपको देना कुछ नहीं, ठीक है। तो प्लीज़ है ना, be aware and be careful. So yes, आपके लिए saggitarius, Gemini, Libra, Aquarius, Taurus, Virgo, Capricorn राशि इंपॉर्टेंट हो सकती है, ओके। सो Capricorns क्या एनर्जीज आ रही हैं और आपके लिए ये भी देख लेते हैं, और आप क्या एनर्जीज एक्सपेक्ट कर सकते हो आने वाले near future में। ओके, यहाँ पे आर्केंजल माइकल हैं, फर्स्ट चक्र आर्केंजल माइकल की एनर्जीज आई हैं। सो I think यहाँ पे बहुत सारे लोगों को फाइनेंसेस के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस जाएगा आपके, ठीक है। फाइनेंशियल ग्रोथ भी आपकी हो रही है, ऐसा नहीं है कि अगर आपका फोकस है तो नहीं मिलेगा, तो बस थोड़ा सा बच के रहना है, ठीक है। बहुत सारे लोग आपसे धोखाधड़ी करने भी आ सकते हैं, लाइक आपसे पैसे, फॉर एग्जांपल आप पैसे हेट नहीं है ना, मतलब होता है ना आ, कोई पार्टनर आपके फॉर एग्जांपल आपकी money ज़्यादा अर्निंग आप कर रहे हो उनसे, तो वो एकदम से आ जाएंगे मुझे ये चाहिए ये चाहिए, मतलब हेट ना, मतलब ऐसा नहीं कि धोखा ही देना, मतलब उसमें वो थोड़ा खर्चे आपके बढ़ते हुए दिख रहे हैं, ठीक है। स्कैमर्स से बच के रहिएगा। एंड फर्स्ट चक्र आर्केंजल माइकल है यहाँ पे, आ, ये शो कर रहे हैं कहीं ना कहीं आपके पार्टनर के साथ आपको जजमेंट मिल रही है। मैंने जैसे बताया ही आपकी उनसे मीटिंग हो सकती है, कोई गिफ्ट शेयर हो सकते हैं यहाँ पे, ओके। और यहाँ पे ऐसा भी दिख रहा है जो आपका रूट चक्र है वो ओपन अप होता हुआ दिख रहा है, आप इसके ऊपर फोकस भी कर रहे हो, अपने करियर के ऊपर फोकस करते हुए दिख रहे हो आप लोग। एंड ऑल्सो मुझे ऐसा दिख रहा है कि यस आपके लिए आर्केंजल माइकल बहुत हेल्प कर रहे हैं, चाहे रिलेशनशिप इश्यूज चल रहे हैं चाहे money इश्यूज हैं, ओके। और 1111 आपको बहुत दिख सकता है। सो, यहाँ पे हीलर ऑफ द एजेस, आपकी हीलिंग चल रही है गाइस, आपकी हीलिंग हो रही है, ओके। मैं आपको यही कहूँगी आप हील्ड होते हुए दिख रहे हो।
बॉटम ऑफ डेक यहाँ पे गाइज आपके लिए फिफ्थ चक्र आर्केंजल गैब्रियल है, तो आपका जो थ्रोट चक्र है वो ओपन अप होता हुआ दिख रहा है। दो आर्केंजल्स आ चुके हैं, तो यस आर्केंजल्स आपके साथ हैं। आपका थ्रोट चक्रा भी, आपका जो सिक्स फिफ्थ चक्रा होता है वो भी ओपन हो रहा है, आपका फर्स्ट चक्रा भी ओपन अप हो रहा है। अपने इमोशंस, अपने फीलिंग्स के बारे में बताओ, या आपके पार्टनर आपको शो करने वाले हैं, आपको बोलने वाले हैं अपने इमोशंस और फीलिंग्स के बारे में। Okay, 39 number is important for you, 39, 51, 6 number, 35 number, 8 number. Okay, तो ये नंबर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, ये मंथ्स, ये डेट्स इंपॉर्टेंट हो सकती हैं। गाइडेंस देख लेती हूँ फॉर, uh, Capricorns, makar rashi. बाकी आप रीडिंग को ज़रूर लाइक करके जाना, ओके। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर देना। शेयर भी कर सकते हो आप अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ ग्रुप्स में, ओके। uh, एनीवेज, uh, अगर आपको पर्सनल रीडिंग लेनी होगी तो इंस्टाग्राम पर लिंक डिस्क्रिप्शन में है, या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो। सो गाइडेंस क्या है Capricorns आपके लिए? सो ओपन योर हार्ट की एनर्जीज हैं। Thank you Chamuel for removing the barriers around my heart. Okay, so अपने दिल को खोल के आगे बढ़ो, open up your heart. Okay, open your heart. Thank you Chamuel for removing the barriers around my heart. ये शो कर रहा है कहीं ना कहीं आर्केंजल चैमुअल जो हैं वो हेल्प कर रहे हैं बहुत ज़्यादा आपके हार्ट चक्र के अराउंड जो भी आपने, अ, बाउंड्री सेट कर रखी थी, बैरियर्स क्रिएट कर रखी थी, ठीक है, उनको ख़त्म करने में, ठीक है, रिमूव करने में उन सब चीज़ों का। एंड बॉटम ऑफ डेक यहाँ पे लीप ऑफ फेथ लेने के लिए आपको कहा जा रहा है Capricorns, I am ready to take a leap angels, thank you for doing it with me. So thanks कहिए एंजल्स को कि वो आपका साथ देते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पे आप अगर लीप ले रहे हो तो वो भी आपका साथ दे रहे हैं इस सिचुएशन में। Okay, so I hope guys आपको रीडिंग पसंद आई होगी, है ना। एंड Capricorns makar rashi, अगर आपके सन मून राइजिंग और नॉर्थ नोड में ये साइन आता था तो थैंक यू सो मच इस रीडिंग को देखने के लिए। अभी के लिए इतना ही guys. Har Har Mahadev, Radhe Radhe, God bless you everyone, take care, bye guys.